सो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग का अकाउंट indian overseas bank में है तो आप लोग net banking कैसे चालू करेंगे। net banking चालू करने का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप लोग को बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। देखिए, मोबाइल बैंकिंग और net banking दोनों अलग अलग हैं और दोनों के सर्विस में भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। देखिए, जो सर्विस आप लोग को मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन में नहीं मिलेगा वो सर्विस आप लोग को net banking में ज़रूर मिलेगा। मोबाइल बैंकिंग सिंपली आप लोग मोबाइल में एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो IOB का, जबकि internet banking आप लोग ब्राउज़र में ओपन करते हो, यानी कि क्रोम ब्राउज़र या फिर फायरफॉक्स या फिर कोई भी ब्राउज़र में ओपन करते हो, लॉगिन करते हो तो वो net banking है। जबकि मोबाइल बैंकिंग का एक अलग एप्लीकेशन होता है जिसे आप लोग गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके यूज करते हो। तो यहाँ पर जो मैं आप लोग को net banking शुरू करने का प्रोसेस आप लोग को बताने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूँ कि देखिए, अगर मोबाइल बैंकिंग आप बना ली हैं तब तो अच्छी बात है, अगर नहीं बना है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग net banking के लिए कैसे रजिस्टर करेंगे, ठीक है। तो net banking रजिस्टर करने के लिए सिंपली आप लोग को गूगल क्रोम ओपन करना है। क्रोम ओपन करने के बाद आप लोग को यहाँ पर लिख करके सर्च करना IOB net banking। जैसे आप IOB net banking लिख करके सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का वेबसाइट ओपन होगा। IOB net banking पर क्लिक करेंगे, इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, इसके बाद रेड में लिखा हुआ है continue to internet banking home page, तो इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने देख सकते हैं कि यहाँ पर दो तरह का लॉगिन है। यहाँ पर indian overseas bank में personal login and corporate login. यहाँ पर पर्सनल लॉगिन के नीचे ही एक रजिस्टर लिखा हुआ है, तो रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अगर आप यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कॉरपोरेट रजिस्टर होगा। तो हम लोग को बेसिकली पर्सनल हम लोग को लॉगिन करना है तो रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। जैसे आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहां से आप लोग को net banking के लिए रजिस्टर करना रहता है। सबसे पहले यहाँ पर अकाउंट पर्टिकुलर्स में आप लोग को फिफ्टीन डिजिट का अपना जो है अकाउंट नंबर देना है। अकाउंट नंबर देने के बाद ईमेल आईडी देना है, कंट्री कोड यहाँ, कंट्री यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है आप लोग को, जो भी आप लोग का कंट्री होगा, यानी कि अगर आप इंडिया से तो इंडिया सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर इंडिया नाइन्टी वन। इसके बाद मोबाइल नंबर देंगे, इसके बाद सिंपली यूज़र पर्टिकुलर्स यहाँ पर देंगे, यूज़र आईडी और पासवर्ड, ठीक है। यहाँ पर लॉगिन आईडी की अगर मैं बात करूँ तो लॉगिन आईडी वही आईडी है आपका जो कस्टमर आईडी है, ठीक है। तो कस्टमर आईडी देंगे, यहाँ पर पासवर्ड देंगे, फिर दोबारा से पासवर्ड को यहाँ से सेटअप सेट करेंगे। इसके बाद इस कैप्चा को यहाँ पर जो है फिल करेंगे, ठीक है। तो कैप्चा को फिल करने के बाद सिंपली आप लोग को सबमिट पर यहाँ पर क्लिक करना होगा। ये जो हरे कलर का सबमिट बटन दिख रहा है। सो गाइस, यहाँ पर सारा डिटेल फिल करने के बाद सिंपली नीचे आना है। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अभी जो आपने डिटेल फिल किया है वो सारा का सारा डिटेल एक बार आ जाएगा। इसके बाद कंफर्म पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि ये सेशन जो है उसके बाद आपके सामने इस तरीके का मैसेज आएगा जहां पर आप देख सकते हैं कि IOB net banking has been already registered for the given account. यहाँ पर मैंने अकाउंट में यहाँ पर मैंने जो है ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है, इसलिए मेरे सामने ये जो है पेज ओपन हो रहा है। अदरवाइज आपके सामने एक पीडीएफ ओपन होगा, उस पीडीएफ जो है यहाँ से आप लोग को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उस वीडियो को प्रिंट आउट, पीडीएफ को प्रिंट आउट निकालना है। उस प्रिंट आउट को सिंपली अपने पासबुक और आधार कार्ड के साथ लगा, लगा करके आपको अपने होम ब्रांच पे ले आकर के जमा कर देना है। देखिए बात करें यहाँ पर सिंपली आप लोग यहाँ से ऑनलाइन registration कर सकते हो, लेकिन आगे क्रेडेंशियल जांच के लिए आप लोगों को एक बार अपने होम ब्रांच पे विजिट करना होगा। जैसे ही विजिट हो जाता है, फॉर्म ले आकर के जमा कर देते हो, वैसे ही आप लोग का जो यूजर आईडी पासवर्ड है दो दिन के अंदर में या आपके मोबाइल नंबर पर, ईमेल आईडी पर मैसेज में आ जाएगा। तो I hope इस वीडियो से आप लोग को हेल्प मिला होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।